सरदी के मौसम में चाय लोगों के लिए एक टॉनिक के तरह काम करती है यहां तक कि कुछ लोग तो अपने दिन की शुरुआत और अंत चाय से करना पसंद करते हैं जबकि कुछ लोग चाय पीने के इतनी आदी होते हैं कि उन्हें दिन भर चाय पीने की लत रहती है कई बार देखा जाता है कि चाय के साथ या चाय पीने के बाद लोग कई चीजों का सेवन करते हैं मगर वो भूल जाते हैं कि जिन चीजों का सेवन वो कर रहे हैं वो हमारे स्वास्ते के लिए कितने हानिकारक हो सकते हैं हम आपको बताते हैं कि चाय पीने के बाद आप किन चीजों का सेवन कभी भूल कर भी ना करें क्योंकि ऐसा करने से आप गंभीर बिमारियों के शिकार हो सकते हैं चाय पीने के बाद इन तीन चीजों का कभी ना करें सेवन मूली यो तो मूली हमारे स्वास्ते के लिए बहुत लाब दाएक है, मगर चाई पीने के बाद कभी भी मूली का सेवज नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से हमारे चہरी पर सफेद दाग होने के अलावा, बाल सफेद होने का भी खतरा बना रहता है. पानी कहा जाता है कि जल ही चीवन है मगर चाय पीने के बाद पानी पीना बहुत ही घातक सिध हो सकता है चाय पीने की तुरंत बाद पानी पीने से हमारे नाक से खून आ सकता है जबकि चाय के ठीक पहले पानी पीने से भी पाचन क्रिया बिगड़ने का खत्रा रहता है हल्दी वाला दूद कहते हैं कि पुराने से पुराना और जिद्दी से जिद्दी दर्द को छूमंतर कर देता है मगर चाय के बाद हल्दी वाले दूद का सेवन नहीं करना चाहिए वरना आपको जॉन्डीस की बिमारे का खत्रा बढ़ सकता है अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जॉनकारी अच्छी लगी तो हमें कॉमेंट करके बताएं और हाँ जॉनकारी सिर्फ अपने तक न रखे बलकि इसे तुरंत अपने दोस्त, पडोसी और रिष्टेदारों तक पहुँचाए ऐसे ही दिल्चस्प जॉनकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले